दोस्तों CID के सीजन टो में क्या CID की ब्यूटी क्विन यान की इंस्पेक्टर पूर्वी बनने वाले हैं एक कॉलेज स्टूडेंट कॉलेज स्टूडेंट बनकर पूर्वी आखिर करेंगे क्या सब कुछ हम डिसकस करेंगे इस विडियो के अंदर लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आप चानल पे नए आए हैं तो चानल को सब्सक्राइब सरू करिए और नीचे कॉमेंट बॉक्स में CID या फिर पूर्वी लिखकर अपना प्यार CID शो के लिए सरूर दिखाएए तो दोस्तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि CID के इंस्पेक्टर पूर्वी ना किसी से डरती है ना किसी से खौप खाती है अपराधी जो है वो पूर्वी का नाम सुनकर दहश्यत में आ जाते हैं क्योंकि पूर्वी जो है वो अपराधियों की धुलाई अच्छी तरह से करती है और उनको सलाखों के पीछे भी अच्छी तरह से पहुंचा देती है पूर्वी जो है वो CID के सीजन टू में एक कॉलेज में जाने वाली है दुर्टो स्टूडेंट बनकर क्योंकि CID के पास जहां पर CID को ये खबर मिलता है कि उस कॉलेज में एक ऐसा कमरा है जो की पिछले 30 सालों से बंद है कहते हैं कि उस कमरे के अंदर एक अत्रिप्ता आत्मा है जो की रात को निकल कर होस्टेल में रह रहे हैं बच्चों को डराती है और कुछ होस्टेल के बच्चे जो है वो क देखते हैं पूर्डी इस केस को सॉल्व कैसे करेगी